देश के पहले दलित क्रिकेटर पलवंकर बालू के उपर फिल्म बनने जा रही है। इस प्रोजेक्ट से अजे देवगन से लेकर तिगमांसु धुलिया जैसी स्टार्ट जुडे हुए हैं। तिगमांसु धुलिया लंबे समय से या फिल्म बनाना चाहते थे। लेकिन उन्हें धंका कोई प्रोडियूसर नहीं मिल पा रहा था। अब अजे देवगन इस फिल्म को प्रोडियूस करने वाले हैं। बालू के परिवार से भी फिल्म बनाने की सहमती ले ली गई है। आपको बता दें कि पलवंकर बालू 1911 में औल इंडियन क्रिकेट टीम का हिस्सा बने थे। ये टीम इंगलेंड गई तो इस लेफ्ट आर्म स्पिनर ने 23 मैचों में 114 विकेट अपने डाम किये। चुकि पलवंकर बालू दलित थे। ऐसे में उन्हें अपने करियर के दोरान कई तरह के भेदभाव का सामना करना पड़ा। ऐसा कहा जाता है उनका लंच अलग रखा जाता था। जब बालू मैदान में विकेट लेतें तो टीम के साथ ही खिलाड़ी उनके साथ जश्न नहीं मनाते थे। मैदान के बाहर उनके खाने पीने के बरतन अलग थे, मैदान में जाने से पहले उन्हें अपने बरतन खुद ही साफ करना पड़ता था, अब उनके जीवन पर एक जवरदस्त फिल्म बनने जा रही है।